हेलो गाइस, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 41 करेंगे जो कि क्लास सेवेंथ की है और सब्जेक्ट है साइंस। ये वर्कशीट 21 दिसंबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट मेजरिंग स्पीड। आज हम स्पीड को मेजर करना सीखेंगे। तो हम पिछली वर्कशीट में हमने स्पीड का फॉर्मूला देखा था, स्पीड किस तरह से मेजर की जाती है, डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम। जब डिस्टेंस को टाइम से डिवाइड कर दिया जाता है तो हमारी स्पीड निकल आती है। ये हम पिछली वर्कशीट में देख चुके हैं। अब देखो आगे क्या है, ये फॉर्मूले बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको आपको लर्न करना है। तीन फॉर्मूले हैं। फर्स्ट है स्पीड किस तरह से निकाली जाती है, डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम। ठीक है। While going to a school picnic, Sonia decide to note the distance covered by the bus. जब सोनिया स्कूल जा रही थी, पिकनिक के लिए जा रही थी, तो उसने बस के पास जो डिस्टेंस कवर, कितनी बस ने कितनी डिस्टेंस कवर की है वो ये जानना चाहती थी। But she did not know how to calculate it, लेकिन वो नहीं जानती थी कि इसको किस तरह से कैलकुलेट किया जाए। आगे देखो क्या कहा गया है, once you know the speed of an object you can find the distance move by a bus in given time. आप किस तरह से स्पीड निकाल सकते, अगर आपके पास में स्पीड हो किसी भी व्हीकल की, आपके पास में क्या हो स्पीड हो, तो आप किस तरह से डिस्टेंस निकाल सकते हैं। डिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला क्या है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डिस्टेंस किस तरह से निकाली जाती है, स्पीड मल्टीप्लाई टाइम। जब क्या किया जाए, स्पीड और टाइम को, आपके पास में स्पीड भी हो और टाइम भी हो, उनको मल्टीप्लाई करके हम क्या निकाल सकते हैं, डिस्टेंस निकाल सकते हैं। नेक्स्ट देखो क्या कहा गया है, you can also find the time an object would take cover take to cover a distance while moving with a given speed. आप अगर आपके पास में आप टाइम भी निकाल सकते हैं, अगर आपके पास में स्पीड भी हो और क्या हो डिस्टेंस हो, तो क्या किया जाएगा, डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड। ध्यान से समझो क्या कहा जा रहा है, ये फॉर्मूला भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डिस्टेंस को क्या किया जाए, स्पीड के साथ डिवाइड कर दिया जाए तो हम ईजिली क्या निकाल सकते हैं, टाइम निकाल सकते हैं। अब हम आगे देखते हैं क्या कहा गया है। देखो, you might have seen a meter fixed on the top of the scooter और अ मोटरसाइकिल। आपने हमें कभी ना कभी तो मोटरसाइकिल स्कूटर पे एक मीटर देखा होगा, सामने इस तरह का एक मीटर होता है। Meter can be seen on the dashboard of the car, buses and the other vehicles. हर कोई भी व्हीकल हो, चाहे कार हो, बस हो या कोई भी व्हीकल हो, उसमें उसके डैशबोर्ड पे जो आगे होता है वहाँ पे इस तरह का मीटर होता है। That one of the meter has kilometre and hour written in the corner. इसके कॉर्नर पे क्या लिखा होता है, किलोमीटर पर आर, इस तरह का लिखा हुआ होता है। ये क्या बताता है, it is record, this is called speedometer. इसे हम क्या कहते हैं, स्पीडोमीटर। जो स्पीड को बताता है उसे हम क्या कहते हैं, speedometer. It record the speed directly to kilometre per hour. ये किस किस तरह में स्पीड को रिकॉर्ड करता है, किलोमीटर पर आवर के अंदर ये क्या करता है, स्पीड को रिकॉर्ड करता है। ध्यान से देखो, हाँ, कोई भी व्हीकल होगा उसके अंदर एक मीटर होगा जिसमें क्या, जिसे क्या कहेंगे, स्पीडोमीटर, जो क्या करेगा, गाड़ी की स्पीड बताएगा। ठीक है, उसके बाद देखो, there are also another meter that measure the distance move by the vehicle. उसके साथ साथ में एक दूसरा मीटर भी होगा जो डिस्टेंस बताएगा कि व्हीकल ने कितना डिस्टेंस कवर किया है, जिसे क्या कहा जाता है, ओडोमीटर। ध्यान रखेंगे क्या कहा जाता है, ओडोमीटर कहा जाता है। अब हम करते हैं इस वर्कशीट के क्वेश्चन आंसर, जो कि बहुत ही ज़्यादा आसान है। दो मीटर बताए गए, एक तो स्पीडोमीटर जो कि स्पीड को बताएगा और एक ओडोमीटर जो क्या करेगा, जो क्या बताएगा, डिस्टेंस को बताएगा कितना कवर किया है। क्वेश्चन नंबर वन देखो क्या कहा गया है, an instrument Which measure the distance cover by a moving vehicle is known as, जो क्या करे डिस्टेंस बताए उसे हम क्या कहते हैं, ओडोमीटर कहते हैं। तो ये हो जाएगा फर्स्ट का answer. Second speed, speedometer record the speed in, जो स्पीडोमीटर है वो जो स्पीड को किस फॉर्म में रिकॉर्ड करता है, किलोमीटर पर आवर में, किलोमीटर पर आवर। तो ये हो जाएगा सेकंड क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो थर्ड क्वेश्चन क्या कहा गया है, स्पीड कवर्ड, स्पीड किस तरह से निकाली जाती है, स्पीड मल्टीप्लाई टाइम। तो ये क्या हो जाएगा, speed multiply time. Question number 4 देखिए टाइम, क्योंकि दोनों ही फॉर्मूले बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टाइम किस, किस तरह से निकालते हैं, डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड। ठीक है, तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। वर्कशीट को कंप्लीट करके अपने टीचर को ज़रूर चेक करवाइएगा। Thank you guys.